मनका आपकी sexual life में कोई बदलाव तो नहीं आया तो कैते हैं इससे आप डॉक सब क्या कहना चाहते हैं मैंनका मेरा कहने का मतलब है sex life पहले से कम हो गई है या पहले से जादा बढ़ गई है इनके जो friends हैं उनको लेके कुछ पदलाव तो नहीं है क्या problem है क्या problem है क्या इनके जो friend है ना उनकी जो wife है वो इनकी office की colleague है तो दोनों को मिलके ना इंडिया में उनने टॉप किया एक पर्टिकलर जीज में तपसे ही मुझे लग रहा है कि इनका चक्कर होगा ऐसे ही कोई बात नहीं है आपको ट्रस्ट करना चीए इतने अंदे कभी नहीं बनना चीए कि आप अंदा धुन ट्रस्ट करें और आपके बच्चे क्यों नहीं हो आपके माबाप हो या जब शादी के आसपास पोहुंचने लगते हैं 25-25 साल की उमर में हो चुके तो यह इभी नहीं कि मुझे कहा है कि मुझे मुझे डाउट ही है विश्वास तो नहीं है मैं तो आप से जानने आई हूं कि कौन सी चीजे हैं जो मुझे चेक आउट करनी चाहिए कि इनका अफेर है या नहीं जो मैंने इस पहला सवाल पुछा था डाउट है या पूरा पूरा विश्वास है उसमें बहुत इंपॉर्ट जिन्दी जो है नर्क बन जाती और घरवाले उसको समझाते भी उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे जो आप देख सकते हैं तो आप दोनों वीडियो को कंपैर करके और वी बेटर समझ पाएंगे तो मैंने आपके साथ एक चेकलिस्ट है उसको चेक आउट कर ले बुए गया नहीं का शाओ लेंड बदल गया हो इनका पर्फियम बदल गया और अगर आप बुरा ना मने उनका अंडेर वियर बदल गया हो उसका ब्रैंड बदल गया है तो जोड़ी घड़ी हो आज कर रहे हैं और जब आपके साथ जब रिष्टिदारी में जाते हैं तो उत्रा ध्यान नहीं रखते कितिनी ऐसा तो कुछ नहीं है बलकि रिष्टिदारी में ज्यादा ध्यान रखते हैं बजाए ऑफिस के मन को टो हो गया दूसरा पूइंट जो पूछा वह तो बहुत ही सिंपल है जो सबी लोग समझ भी लाप टॉप में हमेशा पास्वर लगा रहता है ब्राउज इस्ट्रीक आप रहती है वट्सेप की चाट डिलीट होती है डेली बेसिस पे और यह बात्रूम में भी अपना फोन जाते हैं क्योंकि बात्रूम में फोन जाने का तो मतलब यह आपको कोई सर्प्राइज गिफ् क्या होते हैं वो भी हम समझ लेते हैं कि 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 इस इंग स्टाइल में चेंज आया या इस तरह की चीजों में तो होता कि अगर सेक्स कम हो जाए तो हो सकता है कि इससे चल रहा है उसके थाथ इमोशनल इंवाल्मेंट इसनी ज्यादा होगी है या फिर वह पार्टनर भी घंका कि खबरदार थो नहीं इपने पार्टनर के साथ सेक्स किया तफिक्सलाइफ दो हौजाती है वहाती जा रहाili तो काफी वाइल्ड और से एडवेंजरस हो जाती है सेक्स लाइफ में इसको ओमपुरी देखके भी थोड़ा हेरान सा हो जाता है कि यह क्या हुआ है मज़े लेता है यह स्मार्ट होने की जुरत है कि कोई गडबर तो नहीं हो भी है ऐसा तो डॉक साब कुछ नहीं है मैं ठीक एक नेक्स पॉइंट पर आते हैं इनके behavior में बदलाव तो नहीं हो जानना चाहते हैं कि आज आधने आप में घलतीया गाला निकालते हैं आपके खाना बनाने में आपकी बॉड़ी वेट को लेकि या बोलते हैं कि बिस्तर में अब तो इतनी पहले थी या बिना बात कर होजाता है और old me बहुत होजाता है बहुत हैं सेव कर रहे हैं यह इनके धोक्त पूछा वो यह था कि इनके जो फॉप्रेंड ना कि वाइफ है वो इनकी और आफिस तो दोनों को मिलके ना इंडिया में उन्हें टॉप किया एक पर्टिकुलर जीज में तब से मुझे लग रहा है कि इनका चक्कर होगा ऐसे ही कोई बात नहीं है इनका जो उनके तो एक्स्ट्र केरिंग हो जाएंगे आपको अवाइड करने के कोशिश करेंगे केरिंग को लगेगा कहीं नहीं आपके साथ चल रहा है याज जूट हो रहा है और अवाइड करने के कुछ फ्रेंट क्योंको लगे हमारे मुझे बात निकल गई तो यह भी प्रॉबलम हो सकती ह चलते हैं एक सब्सक्राइब करने के शड्यूल में चेंज आ गया है जिम में ज्यादा टाइम बिशाते हैं इनका बार बार टायर पंचर हो रहा है बैटरी खराब हो रही है और जो है ट्रफिक जाते हैं और जो इनकी मीटिंग्स हैं वह आउट अट अव स्टेशन जो हैं बढ़ गई है ऐसा भी कुछ नियabled okay तो मैंने घर के फारनेंस करता है कि इनके निया पैसों को सबाला सारे पैसे क्रेसे मालती हूं अपने प्रेडिट कार्ट की स्टेटमेंट्स देखी बैंक की दिक्कत तो नहीं कितनी उसमें तो कोई चाहिए नहीं आए क्योंकि मैंने परस्टनली अपने क्लिनिकल एक्स्पीरियंस में देखा है कि कई लोग कई लोग हजारों में नहीं लाखों खर्च कर देते हैं और घर भी खर हम सब्सक्त हूं अदी में क्या होता है जब भी कोई नया अवर चलता है यंग एज में कले ओंव चाहिए आए्पवन कंड़र सो जेश च्कतम बाइच ठीट करें और सपोर्ट करें स्ट्रेंथ को और वीकनेस को कवर करें अगर हम ऐसा करते हैं तो तो रिष्टा बहुत अच्छा चलता रहता है क्योंकि इमोशनल इंटीवेसी बनने में टाइम लगता है वह अचानक नहीं बनेगी उसमें कुछ महीने कुछ सालों लगते हैं कई कपल्स होते हैं वह आपस में बैटके सिर्फ चाई भी पिल लेते हो उनको बहुत अच्छा लगता है जैसे पर्स में लोग फोटर रखते है अब तो स्क्रीन शॉट में होगी तो यह सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टन है उसके फिर मनें का आखरी पॉइंट आप यह बताइए कि क्या आपने से डारेक्टली पुछा कि इनका फैर चल रहा है कि नहीं कि हां मैंने पूछा डॉक साब और मैंने सारी चीज़ें बताइए क्या आपका कभी अफेर तो नहीं चला तो वह थोड़ी घबरास ही गई उन्हें का हाँ तीन साल पहले ऐसा हुआ तो था मनका क्या हुआ था बताइए डिटेल में अपने पती के बारे में बतारी थी वह मेरा स्कूल का क्लासमेट था उसने फेस्बुक पे फ्रें जान था और मैं भी थोड़ी खाली थी तो हमारी चैट स्टार्ट हो गई फिर चैट स्टार्ट होई फिर हमने का चलो स्कूल रिउनियन है मिल लेते हैं सब लोग मिले बढ़ हम लोग थोड़ा जाद ही मिल लिया आपस में फिरमने कॉफी पी फिर में मूवी देखी निका फिर क्या हुआ कि फिर डॉक्स अब होना इनका हां क्या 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 सेक्स की बात तरिकती हां डॉक्स तीन-चार बार वह भी हुआ ठीक लगा कि ठीक है अब मैं अभी 34 की हो गई हूं तो लाइफ में थोड़ा कुछ नया ये वह तो ठीक है इन शॉर्ट उनको कोई गिल्ट इन को कुई पिश्बतंगर नहीं था जयंतों तो ईसे मतलबान के तो में आई सी ह satellemen भी टैइंट और तो चुपा करके रखा दो डारेटटिंट पूछा तब उन्होंने बताया तो सीधा ब्लेम क्या कर दीति अपने हस्बेंड पे उनका कहने का मतलब क्या था कि अगर मैं ऐसी हुँ तो मेरा हस्बेंड भी कमीना हो सकता है तो अपने आमको कहीं नहीं करने की कोशिश कर रही थी अपने आपको रखना पड़ता है जो हिस्ट्री ले रहे होते हैं और मैंने बहुत एक्ट्रामरिटल अफेर्स में देखा है और अक्सर जो लोग हैं वो कुछ सुनना ही नहीं चाहते वो तो अपनी कहानी सुनाना चाहते हैं सिर्फ रिसेंट इमने केस देखा था जिन में उनका फेर चल रह समझाने की कोशिश की मैंने दोस्त आप तो जूट में सच नोटने की कोशिश कर रहे हैं जब आपको रिष्टा जूट पर सचाइब तो इसमें आपको सच्चाही कहां से मिलेगी तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको डिर्क्री जो मैसेज देना चाहता हूं वह यह है है जलो मूवी देख ली खाली पी लिया गूं लिये मज़े कर लिए भी commitment नहीं नहीं क्योंकि देख रहे होते कि क्योंकि long term relationship के फंडी अलग होते हैं शौटॉम रिलेशनसिप के फंड होते हैं अलग होते हैं मिटल लाइफ में क्या होता है लोग बोर से हो जाते हैं उनको नाम लेने की जुरत ही निया एक के बाद एक चलते रहते हैं क्योंकि वह उसी सेवंध क्लाउड या नाइंध क्लाउड पर रहना चाहते हैं जब शे मीने एड़े साल खत्म होता है तो फिर उनका नया फिर चलने लग जाता है आप इमेजन करी चुकि होंगा दो तिन हीरों में कहना चाता था कि वौनल डेगन जी से पुरी तरह साइकाटिर्सक्राइश एमन हैं ट्रस्ट बट वेरीवइफाइड चाहिए वह आपका पार्टनर हो जाहिए वह आपका बिजनस पार्टनर हो चाहिव आपका है एंप्लॉई हो आपको ट्रस्ट करना चाहिए इतने अंदे कभी नहीं बनना चाहिए कि आप अंदा धुन ट्रस्ट करें और बच्चे क्यों नहीं हो चाहिए आपके माबाप हो क्योंकि कोई भी जो है वह इंसान इंसान गलती करी सकता है जितनी जल्दी अगर हमें डाउट न नीचे जिससे आप खुल के बात कर सकते हैं फिर भी आपको दिक्कत आ रही है तो फिर एक प्रोफेशनल हेल्प लेने में भी हिचके चाहना नहीं चाहिए चाहिए वह साइकॉलोजिस्ट हो या साइक्याटरिस्ट हो तो आज के लिए दोस्तों इतना ही अन्यवाद